अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है planaria, excretion in Planaria. बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है जो आज हमने स्टडी करना है। देखिए मेरे बच्चे, जो Planaria ना, हमने इसके अंदर excretion को पढ़ना है, मगर Planaria जिस ग्रुप का मेंबर उसका नाम flatworm है। ये एक ऐसा flatworm है जो पैरासाइटिक का नुकसान देता है, ये जानदारों को नुकसान देता है, पैरासाइटिक flatworm है। और ये प्रोड्यूस करता है डाइल्यूट यूरिन। डाइल्यूट यूरिन का मतलब ये हुआ ये फ्रेश वाटर में रहने वाला होगा, ये पानी के अंदर, ज़्यादा पानी के अंदर रहने वाला, इसलिए क्या खारिज कर रहा है, डाइल्यूट यूरिन है। मगर ये आपने याद रखना जो Planaria है ये अमोनोटेलिक है। अमोनोटेलिक, अमोनोटेलिक का मैंने आपको बताया था, एक ऐसा जानदार जो रिमूव करता है अपने अंदर से अमोनिया को, तो अमोनिया को खारिज करने वाला अमोनोटेलिक कहलाता है। तो Planaria एक अमोनोटेलिक है। अब ये अमोनिया किससे खारिज करता है, इसका जो excretory system उसका क्या नाम है, तो याद रखिए इसके excretory system का नाम है Protonephridium. इसके जो excretory system उसका नाम क्या है, Protonephridium. अब आपने याद रखना है यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन और एमसीक्यूज आने वाले हैं। पहली चीज़, Protonephridium क्या चीज़ है, तो मैंने बताया ये excretory system है, मगर इसकी पहचान क्या है, ये ट्यूब्यूलर excretory system है विदाउट इंटरनल ओपनिंग। अगर बगैर इंटरनल ओपनिंग के ट्यूब्यूलर excretory system को कहा जाए तो हम एक ही नाम देते हैं, Protonephridium है। ट्यूब्यूलर excretory system है विदाउट इंटरनल ओपनिंग, अंदर से कोई ओपनिंग नहीं है, अंदर से क्लोज है, ये Protonephridium की पहचान है। ये पूरी बॉडी में स्प्रेड होता है, पूरी बॉडी में ये फैला हुआ है। Protonephridium ये ट्यूबुलर excretory system पूरी बॉडी में फैला हुआ है। और इसकी जो ब्रांचेज है ना, ये कैप्ड होती है, इसकी ब्रांचेज के एंड पर मौजूद होता है सेलुलर सेटअप, सेल्स मौजूद होते हैं, और उस सेल्स का नाम क्या है बेटा, वो flame cells है। क्या नाम बेटा, वो flame cell है। ये पूरा का पूरा Protonephridium है। ये आपको जो छोटी छोटी ब्रांचेस नज़र आ रही हैं, इस ब्रांच के लास्ट में मैंने एक सेल को बड़ा करके दिखाया और इस सेल का नाम क्या बेटा, ये flame cell है। आप देख सकते हैं ये flame cell है। ये flame cell की ये जो खाली जगह they are called cytoplasm cell है, तो साइटोप्लाज्म में क्या मौजूद है, न्यूक्लियस मौजूद है। ये जो सेल है इसके पास ये मौजूद है cilia का गुच्छा, टफ्ट ऑफ cilia मौजूद है, ये cilia मौजूद है। ये आप देख सकते हैं ये जो flame cell है इसकी ये जो नाली है ये एक्सक्रीटरी डक्ट है। क्या नाम है, एक्सक्रीटरी डक्ट है। ये अंदर से क्लोज है, ये देख लें मैंने क्या कहा था, इंटरनल विदाउट ओपनिंग है, ये अंदर से क्लोज है। ये जो नाली बाहर जाके ओपन हो रही है, जहां भी ओपन होगी वो जो सुराख है उस सुराख को कहा जाता है नेफ्रिडियोपोर। इस सुराख को नहीं बोलना, अर्थवॉर्म के अंदर भी आएगा। जो एक्सक्रीट, एक्सटर्नल पोर है उसको नाम देते हैं नेफ्रिडियोपोर है। ये सारा का सारा जो पानी है ना, इस पानी को कहा जाता है interstitial fluid. ये पानी जहाँ पे ये flame cell मौजूद है, ये सारी की सारी बॉडी के अंदर जो पानी मौजूद है, इस पानी को कहा जाता है interstitial fluid. इस पानी के अंदर नाइट्रोजनस वेस्ट मौजूद है, ये सारा नाइट्रोजनस वेस्ट इस पानी के अंदर मौजूद है। जैसे ही cilia अपने आप को मूव करता है, बीटिंग करता है, तो बीटिंग करने के बाद ये सारा का सारा interstitial fluid plus nitrogenous waste अंदर चला जाता है, प्रोपल कर जाता है किसके अंदर बेटा, flame cell के अंदर।
इसी तरह वो जो नाइट्रोजनस वेस्ट है सीलिया की बीटिंग की वजह से आगे जाएगा, जिसका नाम है एक्सक्रीटरी डक्ट, और फिर इस तरह से ये सारा नाइट्रोजनस वेस्ट बाहर रिमूव हो जाएगा, किसके थ्रू बेटा, नेफ्रिडियोपोर के थ्रू। तो ये है flame cell का काम, सीलिया की बीटिंग करता है, अंदर आता है interstitial fluid के साथ नाइट्रोजनस वेस्ट, अंदर आने के बाद एक्सक्रीटरी डक्ट से और नेफ्रिडियोपोर से बाहर चला जाता है। ये है मेरे बच्चे सेल जिसका नाम है flame cell. Flame cell इसको इस वजह से कहते हैं क्योंकि ये जो सीलिया की बीटिंग है ये ऐसे है जैसे आग का शोला अपने आप को flickering कर रहा हो, जैसे आग का शोला अपने आप को हिला रहा हो, जैसे आग का शोला दिखाई देता उस तरह का ये मेरे बच्चे सीलिया की बीटिंग होती है, और उस निस्बत की वजह से इसको हमने flame cell का नाम दे दिया। आगे देखिएगा ज़रा सा, मैंने आपको अभी जो आपको बताया कि flame cell के पास क्या मौजूद है, टफ्ट ऑफ सीलिया, और beating of cilia looks as like a flickering of flame. तो फ्लेम की तरह ये flickering करने की वजह से जो बीटिंग ऑफ सीलिया है, flickering ऑफ फ्लेम की तरह ये बीटिंग करने की वजह से इसको हमने flame cell का नाम दे दिया। और flame cell के पास सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है बेटा, टफ्ट ऑफ सीलिया है। फिर मैंने क्या बताया, ये क्या करेगा, सीलिया बीटिंग करेगा, interstitial fluid propel करके अंदर आ जाएगा और अंदर जाने के बाद एक्सक्रीटरी डक्ट के पास जाएगा और एक्सक्रीटरी डक्ट से नेफ्रिडियोपोर से बाहर चला जाएगा। ये देखिए ज़रा, बीटिंग ऑफ सीलिया हुआ, प्रोपल किया interstitial fluid किसके अंदर बेटा, flame cell के अंदर। Flame cell से अंदर जाने के बाद वो interstitial fluid एंटर होगा एक्सक्रीटरी डक्ट के अंदर, और ये एक्सक्रीटरी डक्ट के बाद रिमूव हो जाएगा नाइट्रोजनस मटेरियल थ्रू नेफ्रिडियोपोर। ये पूरा मैकेनिज्म था। तो मेरे बच्चे आपने एज it is he paper में लिखना होता है, और जो मैं बताता हूँ कि शॉर्ट और एमसीक्यूज क्लास से इंपॉर्टेंट है, ये आपने याद रखना होता है। और सारी प्लेलिस्टें बनी हैं, पार्ट वन की भी बनी है, पार्ट टू की भी बनी है, आप जाके कोई भी लेक्चर्स ले सकते हैं। तो ये था excretion in Planaria. ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।